Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains, एक ऐसा चैनल जहां पे आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक की education free of cost quality के साथ प्रोवाइड कराई जाती है। इतना ही नहीं, अगर आप चाहते हैं स्टेट बोर्ड पढ़ना तो वो भी अब आप पढ़ सकते हैं Magnet Brains हिंदी पर, जहां पर आपको पढ़ाया जाएगा MP board, UP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board, सभी कुछ। इसके अलावा बुक्स चाहिए, नोट्स चाहिए तो ई बुक्स, E-Notes भी अवेलेबल हैं, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए स्टूडेंट, हम आज की क्लास स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। हमारा जो चैप्टर नंबर चल रहा था वो था चैप्टर नंबर सेवन class 5th का, जिसका नाम है experiments with water. ओके, इसमें हम ऑलरेडी एक क्लास कर चुके हैं, यानी ये चैप्टर ऑलरेडी प्रीवियस क्लास में हमने स्टार्ट कर दिया था, राइट। तो ये जो चैप्टर है स्टूडेंट्स, मैंने पहले भी बोला था अच्छा इंटरेस्टिंग चैप्टर है और इसे पढ़ने में आपको मज़ा आएगा क्योंकि इसमें हम बहुत सारी एक्टिविटीज़ खुद परफॉर्म भी करेंगे और आप भी मेरे साथ हर एक एक्टिविटी का पार्ट रहोगे और आपको भी अपने घर बैठे-बैठे वो एक्टिविटीज़ करनी है, ठीक है। तो ये चैप्टर इसलिए अच्छा है, प्लस इससे बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी, इसलिए भी अच्छा है, ठीक है। लास्ट क्लास में हमने क्या-क्या चीज़ें कवर करी थी, एक बार छोटा सा रिकैप कर लेते हैं कि लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था। लास्ट क्लास में हमने देखी थी कुछ चीज़ें कि वो सिंक करती है कि वो फ्लोट करती है। जैसा कि कब देखा था कि जब जो आयशा थी उसने क्या देखा कि मम्मा ने जब पूरी बनाई तो पूरी जो है वो क्या करी, जब जैसी ही डाली ऑयल में सबसे पहले तो वो सिंक हो गई, then afterwards वो फ्लोट हुई, जब वो पफ्ड हो गई, फूल गई तो वो फ्लोट होने लगी। फिर हमने एक एक्सपेरिमेंट भी किया था, what we have done, हमने देखा कि एक ग्लास ऑफ वाटर में हमने एक कैप, पेन का कैप डाला तो वो फ्लोट किया, बट हमने एक कॉइन डाला टेन रुपीज़ का तो वो सिंक कर गया। उसके बाद हमने देखा कि जैसे ही आयशा ने एक आटे का डो लिया, यानी कि लोई ली, उसको गोल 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 बॉल शेप में करके उसे फ्लैट करके पानी में डाला और हमने भी डाला, तो क्या हुआ था कि वो शेप के साथ वो क्या हो गई थी, सिंक हो गई थी, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हमने वहां से सीखी कि कुछ चीज़ें फ्लोट होती हैं और कुछ चीज़ें सिंक होती है। पानी में हर एक चीज़ फ्लोट हो और हर एक चीज़ सिंक हो, ये पॉसिबल नहीं है। उसके पीछे फिर हमने एक रीज़न देखा। हमने रीज़न देखा कि अगर दो चीज़ें डिपेंड करती है, एक डिपेंड करता है वेट और एक दूसरी चीज़ क्या डिपेंड करती है, डेंसिटी। डेंसिटी, ठीक है। इसमें ही आप एक चीज़ ले लो, एरिया कवरेज।
तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमें डिफाइन करती है कि वो चीज़ फ्लोट करेगी या सिंक। अगर किसी चीज़ का वेट, डेंसिटी और एरिया अगर सब कुछ अकॉर्डिंग टू दैट है तो वो फ्लोट भी करेगी या सिंक करेगी, वो उसी पे डिपेंड करेगा। अगर कोई चीज़ बहुत हल्की है, लाइट वेटेड है, कम एरिया कवर कर रही है, डेंसिटी उसकी पानी से जो है वो उसकी कम है, तो वो ऑब्वियसली बात है क्या होगी कि वो फ्लोट करने लगेगी। वो हल्की चीज़ है, जिस जगह पे पानी बहुत ज़्यादा है उसका पानी कितना अवेलेबल है, किसमें हम उसको डाल रहे हैं, वो सारी चीज़ें डिपेंड करती है। ठीक है, अगर समुद्र है बहुत बड़ा तो उस पर तो आयरन शिप भी क्या करती है, फ्लोट करती हुई जाती है ना, तैरती तो नहीं, तैरती है, डूबती तो नहीं है ना। उसके और भी रीजंस होते हैं, ऐसा नहीं कि एक ही रीज़न है, उसके और भी रीजंस होते हैं, but density is the major reason जिसके कारण कोई भी चीज़ फ्लोट होगी या सिंक होगी। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं जो इन चीज़ों को फ्लोट करती है। और आगे अच्छे से पढ़ेंगे। अभी आपको लग रहा होगा व्हाट इज़ डेंसिटी, अभी आपको लग रहा होगा कि कुछ चीज़ें तो हल्की हमें लगती है बट वो डूब रही हैं, वो आपको आगे और लगेगा, बट उसके पीछे हम धीरे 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 ही तो रीज़न सीखेंगे कि वाई दिस इज हैपनिंग. ठीक है, सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। Why oh why, this is a poem, एक छोटी सी पोअम है जिसे हम पढ़ने वाले हैं, जिसमें आपका कंफ्यूजन मैं और बढ़ाऊंगी, राइट right? और फिर उसके बाद नेक्स्ट क्लास में मैं उसको सॉल्व करूंगी। और ये पेज नंबर 61 हम आज कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है खुशी, पढ़ाती हूँ आपको क्लास 1 टू 5 evs यानी कि Environmental Studies. सो फटाफट से आप बुक्स ओपन कर लीजिए। बुक ओपन करके you have to take out page number 61। Page number 61 में एक छोटी सी ही पोअम आपके सामने यहाँ पे गिवन है। ये पेज नंबर 61 है। This is a poem why oh why जो हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्या लिखा है पोअम में? पोअम में लिखा हुआ है a wooden boat in a water will float but a needle will sink. एक बड़ी सी बोट क्या करती है, एक बड़ी सी बोट तो पानी में आराम से तैरती हुई जाती है, पर एक छोटी सी कील पानी में सिंक करती है। तो आप सोचो कि क्या पानी में सिंक करती है कि नहीं, तो कंफ्यूज नहीं होना, हम आगे देखेंगे। ठीक है, Why does this happen? Let me think. So a wooden boat in water will float, but a needle will sink. Why does this happen? Let me think. So ऐसा क्यों होता है कि एक छोटी सी निडल जो है, निडल यानी you know what is needle, तो जो निडल है वो तो क्या करेगी, पानी में सिंक, सिंक यानी डूब जाएगी। निडल यानी कि छोटी सी सुई, बस छोटी सी सुई जो है वो पानी में नहीं डूबेगी, पानी में डूब जाएगी, और बड़ी सी बोट जो है वो पानी में नहीं डूबेगी, वो पानी में फ्लोट करेगी। Why this happen? अगर सिर्फ वेट ही रीज़न है, अगर हम बोले कि अगर वेट ही एक रीज़न है तो ऑब्वियसली वो बोट तो बहुत ज़्यादा भारी होगी वो छोटी सी सुई से, पर वो एरिया देखो पानी कितना ज़्यादा है, वो बहुत बड़ा समुद्र है जहाँ पे बोट चलती है, बड़ा तालाब है, समुद्र है, जो भी है, तो वो पानी कितना ज़्यादा है उसमें। अब एक छोटी सी बाल्टी का बराबर पानी तो नहीं है वहाँ पे, वहाँ तो बहुत सारा पानी है। तो ये डिपेंड करता है कि पानी कितना है, कितनी डेंसिटी में है, तो इस कारण से चीज़ें फ्लोट और सिंक करती हैं। ठीक है, अब हमारे पास एक बाल्टी में रखोगे, कटोरी में रखोगे कील, तो वो सिंक ही करेगी। ठीक है, next, an iron ship will also float though it's much heavier than my boat. और आपने पेपर बोट बनाई है कभी? पेपर बोट क्या करेगी? पेपर बोट तो आराम से फ्लोट करती है ना, पर उसमें दो स्टोन रख दोगे तो वो डूब जाएगी। बट एक आयरन शिप, आयरन शिप कैसी होती है? लोहे की शिप होती है। लोहे की शिप जो है वो कितनी भारी होगी सोचो, बहुत भारी, बट फिर भी वो क्या करती है, फिर भी वो आराम से फ्लोट करती है, राइट, कभी डूबती नहीं है। तो जब तक उसमें, बट अगर कभी सोचो कब कोई शिप डूब सकती है कि इसमें बहुत सारा पानी भर जाएगा तो वो भी डूब सकती है। तो अगर यानी पानी से वो हैवी हो रही है तो सोचो, अब, अब आपकी क्लास अभी इतनी छोटी है कि बहुत सारी चीज़ें मैं आपको अभी इस क्लास में नहीं समझा पाऊंगी, बट जैसे जैसे आप आगे क्लास में जाओगे तो आप इन चीज़ों के ऊपर ही चीज़ें सीखोगे। तो आज हमें जो सीखना है वो हमें क्या सीखना है, बेसिक चीज़ें सीखना है। इसलिए हम सिर्फ डेंसिटी की बात करेंगे कि what is density और किस डेंसिटी के कारण ही सब कुछ हो रहा है। ठीक है, कि अगर उस टाइम पर जो अवेलेबल वाटर है शिप में, वही मैं बोलूँगी वो बहुत ज़्यादा है, तो उस टाइम पे वो जो शिप है वो नहीं डूबेगी। दूसरे शिप्स में ना छोटे-छोटे होल्स होते हैं जिसके थ्रू वो एयर पास कर सकती है। एयर पास होने के कारण वो जो है उसकी वेट को वो लाइट कर देती है, इस कारण से वो आराम से पानी में तैरती है, ना कि डूबती है। अब ये कुछ रीजंस है जो अभी शायद थोड़े कम समझ में आएंगे आपको, पर हमें ये सारी चीज़ों को पढ़ते चलना है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, but a needle light as a leaf, thin as a pin will sink right in. और एक निडल, वही बात वो बोल रही है कि आयरन बोट भी नहीं डूबती है, वुडन बोट भी नहीं डूबती है, दोनों चीजें तैरती हैं, बट डूब क्या जाता है, एक छोटी सी पिन जो पत्ती जैसी हल्की है, पिन जैसी उसकी साइज उसका जो है यानी थिन है, बहुत पिन जैसी थिन है, पर वो सिंक कर जाती है। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? उसके बाद क्या बोल रही है, उसके बाद वो बच्ची बोल रही है why does this happen, let me think. तो ये जो चीज़ें हैं ये कंफ्यूजिंग तो हैं, आपके मन में भी कंफ्यूजन आया होगा कि कैसे बड़ी बड़ी बोट्स, बड़ी बड़ी शिप्स जो हैं वो नहीं डूबती पानी में, वो इतनी हैवी होती हैं। अगर सिर्फ वेट ही रीज़न है तो वो भी डूबनी चाहिए, पर सिर्फ वेट रीज़न नहीं होता है। इसलिए मैं आपको हमेशा बोल रही हूँ कि सिर्फ वेट के कारण कोई भी चीज़ फ्लोट या सिंक नहीं करेगी। It always depends on the density. वो डेंसिटी पर डिपेंड करती है, तभी वो फ्लोट करेगी या फिर वो चीज़ सिंक करेगी। इसलिए इतना सारा कन्फ्यूजन है, ठीक है। यहाँ पे भी आपको एक बताया गया है कि किसने ये पोएम लिखी थी, ठीक है। शिशिर शोभन अस्थाना ने लिखी थी और ये दिसंबर नाइनटी, 1985 में लिखी गई थी। Translated by the Anupa Lal. इनने ट्रांसलेट यानी दोबारा ट्रांसलेट भी करी थी, जो भी लैंग्वेज में उन्होंने लिखी होगी उसको ट्रांसलेशन अनुपा लाल ने किया था, ठीक है। तो ये बुक, ये जो पोएम है ये क्यों दी गई आपकी बुक में? क्योंकि हम इंग्लिश तो नहीं पढ़ रहे, तो फिर ये पोएम क्यों है? ये पोएम इसलिए है कि आप लोग भी सोचो कि वाई ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों हो रहा है। और इस पे हम फिर नेक्स्ट क्लास जो करने वाले हैं उस क्लास में हम कुछ एक्सपेरिमेंट करेंगे जिससे आपकी चीज़ें धीरे धीरे धीरे, ऐसे एकदम से नहीं होगी बट धीरे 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 हर एक चीज़ जो है वो क्लियर हो जाएगी कि why does this happen, कि कुछ चीज़ें सिंक करें और कुछ चीज़ें फ्लोट करें। तो वाटर में हर एक चीज़ जो जुड़ी हुई है, जो होती है एक्सपेरिमेंट, वो हम सारे कवर करने वाले हैं इस क्लास में। बट आपको ये बहुत क्लियरली करना है और बहुत ध्यान से करना है, जिससे कि आप हर एक चीज़ को ऑब्जर्व जो कर रहे हैं उसको नोट डाउन करें, उसमें रीज़न लिखें तभी, नहीं तो आप भूल जाएंगे। और अभी से हमें class 5th से ही अच्छे से उन चीज़ों को करना पड़ेगा, अदरवाइज़ क्या होगा आगे कि जब हमें इसके ऊपर कुछ और टॉपिक्स पढ़ेंगे तो हमें यही क्लियर नहीं होगा, तो हम आगे कैसे पढ़ पाएंगे, राइट। तो हर एक क्लास में जो हमको पढ़ाया जा रहा है, जैसे ये चैप्टर मैं पहले ही बता देती हूँ कि कौन सा चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और कौन सा चैप्टर का आगे दूसरे क्लासेस में भी यूज आएगा। जैसे मैंने चैप्टर नंबर 3 में आपको बोला था, बताया था ना कि चैप्टर नंबर 3 इंपॉर्टेंट है और ये आगे भी आपको काम आएगा। चैप्टर नंबर 1 इंपॉर्टेंट था, अब मैं बोल रही हूँ चैप्टर नंबर 7 बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आगे आपको काम आएगा। तो कुछ चैप्टर्स जो मैं बोलूँगी उन्हें और ध्यान से पढ़ना है अपन को, ठीक है। और मैं भी इसलिए स्लोली स्लोली ही आपको हर एक चीज़ कवर कराऊंगी। ऑलराइट स्टूडेंट, तो इस क्लास में हमने ये पोअम कवर करी है। ये सिर्फ एक कंफ्यूजिंग पोअम है आपके लिए, क्योंकि जिससे आप सोचें कि ऐसा क्यों होता है, और नेक्स्ट क्लास में इस क्यों को हम सॉल्व करेंगे। ऑलराइट, तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। बाकी आप जानते हैं सिर्फ class 5th ही नहीं, किंडरगार्टन से क्लास 12th हर एक class free of cost quality के साथ पढ़ाया जाता है। इसके अलावा अब आपको स्टेट बोर्ड भी Magnet Brains हिंदी पे पढ़ाया जाएगा, जहाँ पे MP board, UP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board सभी कुछ पढ़ाया जाता है। इसके अलावा भी अगर आपको बुक्स भी चाहिए, नोट्स भी चाहिए, तो ई बुक्स, E-Notes भी अवेलेबल है, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, कंटिन्यू करेंगे इसी चैप्टर को और आपकी जितनी कंफ्यूजन है वो सॉल्व करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जस्ट स्टे ट्यून।